तो देश कोश्चिन नमबर 84 जिसमें दिया क्या है तो आगी चलते हैं अपन तो अपनको एंगल निकान लाएं इन दो लाइन के बीच का ठीक है तो अपने पास डाइरेक्ट फॉर्मुला आएंगल निकान लिए 10 थीटा सबसे पहले आपन M1 और M2 निकालेंगे तो यह वाली जो लाइन है उसका स्लोप है M1 M1 हो किता जाएगा M1 हो जाएगा ROOT3 हो जाएगा M1 और M2 लेट यह वाली लाइन का स्लोप है तो M2 किता हो जाएगा स्लोप तो निकालना आपको आता ही होगा कैसे निकालते है y is equal to Mx plus C के फॉर्म में इस लाइन को लिखो और फिर स्लोप निकाल लो ठीक है तो अगर मैं M2 निकालूंगा तो M2 आजाएगा 1 अपॉन रूट 3 ठीक है अगर इसे अपन स्वाल करें तो 10 थीटा किता हो जाएगा M2 माइनस M1 मतलब 1 अपॉन रूट 3 माइनस रूट 3 अपॉन प्लस 1 अपॉन रूट 3 इंटू रूट 3 ठीक है इसका मॉड लेना आपको ठीक है तो यह आजाएगा 1 माइनस 3 अपॉन रूट 3 अपॉन टू विच इस फर्दर इकल टू माइनस 2 अपॉन रूट 3 अपॉन टू और यह हो जाएगा माइनस माइनस वन रूट 3 बेंसर मॉड यहांसे 10 थीटा की वैलियो का मॉड ए उतना क्योंकि यह मॉड है तो इसका हो जाएगा वन 30 degree ए अपको पता होगा कि जो भी लाइन होती है तो यह लग नहीं रही में यह फिल माइन और एक यह वाली दूसरी लाइन है ठीक है अगर एक दुसरी करेंगी तो एक अंगल फॉर्म और एक वप्ट्यूते एंगल फॉर्म होगा तो अगर यक्व्ट आंगल होता है थीता तो आपटी सेंगल हो जाता है माइटी माइनस सीटा इंच दुक्या है है मिलों इस ये इस इत्ग है े अपन को दिया कि इि अपंको तो दोनों बताने चाहिए तो लेट अप्टिस एंगल अपना थीटर डेश तीटर डेश किता हो जाएगा 180 माइनस 30 डिग्री विजस वर्दर एक्वल टू 150 डिग्री तो ही हो गया अप्टिस एंगल जो कि आगया अपना 150 डिग्री